जय श्री राधे गुरुदेव।
हम्म।
आपके चरण कमलों में इस दास का प्रणाम स्वीकार हो।
जी।
मैं एमपी गुना से आया हूँ गुरुदेव।
हाँ।
यहाँ पे लगभग पाँच छः रोज़ हो चुके हैं।
जी।
एक आपसे मिलने की इच्छा थी आपको देखे, लेकिन टाइम नहीं मिला तो आपसे मिल नहीं पाया। और मेरा पहला प्रश्न गुरुदेव ये है कि चौरासी लाख जो योनियाँ होती हैं, चौरासी लाख के जन्मों में ये जो कि बोलते हैं सात जन्मों का वादा करना, सात जन्मों तक साथ रहना, तो ये सात जन्मों का क्या रहस्य है गुरुदेव?
तो आपको सात जन्म साथ रहना है किसी के? सात जन्म तक शादी हो गई आपकी?
नहीं गुरुदेव।
तो जिससे करोगे उसके सात जन्म रहोगे साथी बन के?
नहीं, जैसे कि माता पिता, भाई बहन। अभी तो
तो माता पिता के साथ सात जन्म, हर जन्म में अलग अलग माँ बाप मिलेंगे, वही थोड़ी मिलेंगे।
नहीं, ये नहीं गुरु, ये बोलते हैं ना सात जन्मों का आखिर रहस्य क्या है मतलब?
इस सात जन्म तक हमारे भारत की परंपरा है। देखो सात आठ जन्म तक साथ कोई नहीं रहता। ये तो एक प्रेम में कहा जाता है कि हमारा आपसे इतना प्रेम है कि सात जन्म तक हम तुम्हारे साथ रहेंगे।
जी
ये तो पति लोग अपनी पत्नियों को इम्प्रेस करने के लिए बोलते रहते हैं सात जन्म का साथ है तुम्हारा और हमारा।
जी गुरुदेव, एक सेकंड और लूँगा।
<laughs>
आ, मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है
सात जन्म तो अगले जन्म का क्या है कोई नहीं जान रहा है, लेकिन फिर भी ठीक है, यदि पत्नी इससे इम्प्रेस होती है, पत्नियां भी बोल देती है कि आप जैसा पति सात जन्म मिले, तो अगर पति भी खुश।
गुरुदेव, मेरा मेरा एक और सवाल कि किसी भी तट को पार करने के लिए जल से जो नाव में बैठा जाता है, तो इसमें बताते हैं गुरुदेव कि मामा और भांजे साथ में नहीं बैठ सकते,
जी हम्म सुना तो हमने भी ऐसा है।
लेकिन इसका क्या मतलब?
एक बार कभी ऐसी घटना घटी थी कि मामा भांजे साथ में थे उस नाव में और बहुत सारे लोग थे, तो वो नाव डूब गई।
जी जी।
तो ये समाज में अंधश्रद्धा फैल गई कि मामा भांजे एक साथ नहीं बैठते वरना नाव डूब जाएगी। तब से ये परंपरा चालू है कि मामा भांजे नहीं बैठते।
तो ये हकीकत है या मतलब?
अब ये हकीकत देखो, बिल्ली रास्ता काट जाए तो कुछ लोग कहते हैं कि अच्छा नहीं है, तो अब ये अच्छा है कि नहीं है ये तो बिल्ली से पूछा जाए।
जी जी
तो इनका कोई ठोस प्रमाण नहीं है चीज़ों का, लेकिन फिर भी परंपरागत मान्यताएं हैं। यदि मान लो कि बिल्ली का रास्ता काट जाना अशुभ है, यदि आप दो मिनट रुक सकते हैं तो रुक जाएं।
जी जी।
मामा भांजे ना बैठें तो ना बैठो, जितना निभा सको निभाओ, ठीक है। ये कहीं प्रमाण नहीं है, फिर भी परंपराएं में तो कहा सुना जाते, ये सबने सुना होगा ये बातें कि मामा भांजे नहीं बैठते, ठीक है। यदि कुछ लौकिक मान्यताएं भी होती हैं, व्यवहारिक मान्यताएं।
जी जी।
तो वो मान्यताएं हैं, तो ऐसी मान्यताएं हैं जिससे कोई नुकसान नहीं है फॉलो करने में भी, तो मान लेने से कोई बुराई नहीं है।
जी गुरुदेव, जय श्री राधे।
जी जी,
राधे राधे गुरुजी। आपके चरणों में कुटी कुटी प्रणाम।
खुश रहिए।
गुरुजी मेरे पति आए हैं, बलिया से लेकर आए हैं और दारू पी, पिए पीते हैं, शराब पीते हैं, यही है।
कहाँ हैं? खड़े हो जाओ भैया।
गुरुजी ये झूठ बोल रही है। मैंने बोला कि गुरुजी से बोल देंगे जाकर कि नहीं पीते हैं।
तो आप ये झूठ बोल रही हैं तो सच आप बोलो, आप पीते हो शराब के नहीं?
पहले पीते थे गुरुजी, तो बोल रही है गुरुजी के सामने बोलना।
तो अब तो नहीं पीते ना?
नहीं।
आप पहले पीते थे, अब नहीं पीते, तब तो आप बहुत अच्छे हैं कि आपने अपने आप को सुधारा। और जो क्यों आप नहीं पीते ना ये?
नहीं गुरुजी नहीं पीते हैं। नहीं
नहीं गुरुजी झूठ बोल रहे हैं, डेली पी कर आते हैं, इसीलिए तो लेकर आए हैं हम।
नहीं गुरुजी पहले पी रहा था, लेकिन ये बोली कि गुरुजी से बोलना पड़ेगा तब जाकर छोड़ दिया है।
अच्छा चलो, आपकी पत्नी मैया ओ छोड़ा लो तुम माइक, वहां बेचारा जैसे तैसे शराब छोड़ने की बात कर रहा, तुम पहले घुस जाओ माइक में। जैसे तैसे पत्नियां लाती हैं अपने अपने पतियों को, तुम्हें पहले पड़ी है। अभी उनके बाद तुम्हारे पति को देखेंगे। सबको अपने अपने पति की चिंता अच्छी बात है।
नहीं गुरुजी अब छोड़ दिया है, प्रमिस है।
अच्छा ये बताओ, आपकी पत्नी आपके लिए अच्छा चाह रही है कि बुरा?
अच्छा।
तो ये बताओ, शराब पीना अच्छा है कि बुरा है?
बुरा है, जब से आपके सुन रहे हैं तब से छोड़ दिया है।
बुरा है तो अच्छा नहीं है ना शराब पीना? शराब पीना क्यों अच्छा नहीं है बताओ, क्या नुकसान है शराब पीने के?
नहीं, पहले कुछ लड़कों के संगत बुरा था इसलिए।
नहीं, शराब पीने के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, दोनों आप बताओ हमें।
फायदा तो कुछ नहीं है,
नुकसान
सब तो इसमें नुकसान ही है, लेकिन
तो फिर क्यों पीते हो?
पहले थोड़ा संगत हो गया था, अब
अब अपनी पत्नी की संगत करो, आपकी आपकी पत्नी अच्छी है।
अब नहीं पीते हैं।
अब नहीं पीना, पक्का वादा?
नहीं, नहीं पीते, पक्का है गुरुजी।
झूठ तो नहीं बोलोगे?
नहीं।
हम विश्वास कर लें?
हाँ सही।
सही? तोड़ोगे तो नहीं वादा?
नहीं नहीं
ठीक है, अब नहीं पीना।
नहीं गुरुजी।
खुश, इनको दो ये मैया ही।